मेरे लिए भी बहुत बड़ी बात है कि मुझे यहाँ से विद्याधर नगर से प्रत्याशी बनाया पार्टी ने। मैं हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का धन्यवाद देती हूँ, प्रधानमंत्री जी का, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का, गृह मंत्री जी का, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी का, पूरी टीम का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ कि मुझे ये अवसर दिया जयपुर से। और बिल्कुल सभी कार्यकर्ताओं का, क्योंकि ये चुनाव Diya Kumari अकेली नहीं लड़ेगी, ये चुनाव कार्यकर्ता लड़ेंगे। और वैसे भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ता है। और मेरे लिए भी मैं उन्हीं को श्रेय दूंगी, जैसे मैंने सवाई माधोपुर में भी मेरे कार्यकर्ताओं ने चुनाव लड़ा था, मेरे लिए वो भी नया क्षेत्र था, राजसमंद भी नया क्षेत्र था। और इस बार तो घर से लड़ रही हूँ जयपुर से, लेकिन जो विधानसभा है वो मेरे लिए नई है। तो बिल्कुल चुनौती कहूँगी या नहीं कहूँगी, लेकिन बिल्कुल बहुत ही मेरे लिए खुशी की बात है, मेरा सौभाग्य है कि घर से चुनाव लड़ने का इस बार अवसर मिला है।
मैम, आप एक सांसद भी रह चुकी हैं, एक विधायक भी। आमतौर पर कहा जाता है कि सांसद का चुनाव आसान होता है बजाय विधानसभा चुनाव के। आपका अनुभव क्या कहता है?
नहीं, चुनाव तो ऐसा है कि अब चुनाव तो देखिए, आप घर घर जाना तो वैसे ये ज़रूर है कि विधायक को सबसे एक बार संपर्क करना बहुत आवश्यक है, घर घर भी जाना पड़ता है। तो मैंने तो विधायक का भी लड़ा हुआ है रात सवाई माधोपुर से, और अब विद्याधर नगर से प्रत्याशी बनी हूँ। और फिर संसदीय क्षेत्र क्या है, बड़ा होता है, तो वहाँ पर आप वो एक ही चीज़ है, चाहे वो विधायक का जो क्षेत्र होता है छोटा होता है, संसदीय क्षेत्र बड़ा होता है, तो वो आपको बहुत बड़ा एरिया कवर करना होता है। और मेरा जो संसदीय क्षेत्र था वो विशेष था, चार जिले थे, तीन संभाग थे और ऑलमोस्ट 500 किलोमीटर लंबा क्षेत्र था, तो वो भी एक चुनौती ही थी, लेकिन बहुत अच्छा क्षेत्र था। मैं तो बिल्कुल, मेरे लिए तो एक घर के समान हो गया है वहाँ पर जितने भी वहाँ के कार्यकर्ता हैं, मेरे लिए तो वो भी एक परिवार ही है। उससे पहले सवाई माधोपुर था
Madam, let her complete, let her complete.
जी, तो बिल्कुल उससे पहले सवाई माधोपुर से अवसर मिला, वो भी बड़ा क्षेत्र था, वैसे विधानसभा थी लेकिन क्षेत्र बड़ा था, पंचायतें भी बहुत थी, पचास उस समय थी और अब तो और भी हो गई हैं, और ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव वार्ड्स थे, तो वो बहुत बड़ा क्षेत्र था। तो बिल्कुल दोनों जो भी पार्टी देती है काम हमको तो करना ही है ना। अभी मैं अजमेर संभाग की प्रभारी भी हूँ और काम तो करना ही है। बहुत अच्छा लगता है लोगों के बीच रहना, जनता के बीच रहना, इतना इतना मान सम्मान मिलता है, आशीर्वाद मिलता है बुजुर्गों का, इतना स्नेह मिलता है लोगों से, बहुत अच्छा लगता है कि अगर उनका मैं कोई भी काम कर सकूं, मुझे लगता है वो सबसे इम्पोर्टेंट है।
दिया जी
जो आपको सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिलता है ना किसी और को खुशी देने के बाद, उसकी उसका कोई कंपैरिजन नहीं।
लेकिन अपनों का ही विरोध हो रहा है तो इसको किस तरह से देखते हैं?
कुछ वर्डिंग भी ऐसी यूज की है जो।
हाँ यूज की जा रही है।
देखिए ऐसा है, वो जो भी उन्होंने कहा वो उन्होंने कहा, मैं उसके लिए कुछ नहीं कमेंट करना चाहूँगी। मैं उनका बहुत सम्मान करती हूँ, उनके परिवार का करती हूँ, और भैरव सिंह जी मेरे लिए पिता समान थे।
तो मैं कुछ भी नहीं कहूँगी और मैं तो यही कहूँगी कि आप पधारें, मेरे साथ इस चुनाव को लड़ें, मुझे आशीर्वाद दें, आपका सपोर्ट दें।
कल आपने उनसे बात भी की थी, कुछ एश्योरेंस मिला इस चीज़ को लेकर?
नहीं, मैंने देखिए बात तो मैंने उसी दिन की थी जिस दिन मुझे मेरा टिकट डिक्लेयर हुआ था और उन्होंने कहा था बिल्कुल मैं मिलूंगा। उस समय ऐसी कोई बात नहीं हुई और मैं तो यही चाहूँगी कि वो हमारे साथ ही रहें, परिवार हैं वो भी, और मेरे लिए तो भैरव सिंह जी एक परिवार ही रहे हैं हमेशा। मेरी तो दादी सा का उनसे इतना जुड़ाव रहा है और पिताजी का भी और मेरा भी, तो इतना मैं तो उनको इतना सम्मान करती हूँ, तो बिल्कुल मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहूँगी।
दिया जी, आप सवाई माधोपुर से विधायक रही हैं पहले, वहाँ से आपको लोग लोग लेके कहते थे कि आपको दोबारा से लड़ाना चाहिए था, फिर पार्टी ने आपको राजसमंद से टिकट दे दी सांसद की, वहाँ से आप जीत गई। क्या आपको लगता है कि जिस तरह की विरोध की बातें सामने आ रही थी, पार्टी अगर इस पर ज़्यादा विचार मंथन कर लेती तो ये विरोध कहीं ना कहीं अवॉइड किया जा सकता था क्या?
नहीं, ऐसा मैं कुछ नहीं कहूँगी। पार्टी ने जो डिसीजन लिया वो अपने अपने स्तर पे उन्होंने लिया, सोच समझ के ही लिया होगा। हम लोग पार्टी से ऊपर नहीं हैं और जो मुझे ये अवसर मिला है मैं तो बिल्कुल उसी पे कॉन्सेंट्रेट कर रही हूँ। अब मुझे जो काम मिला है उस पर मुझे ध्यान देना है, मुझे चुनाव लड़ना है और इस, इस सीट को पार्टी को देनी है कि ये लीजिए एक और कमल का फूल। जो जो ट्वेंटी टू हंड्रेड हमारे विधायक जीतेंगे उसमें एक विधा, विधा अपने विधायक मैं भी बनूंगी और हमारे विद्याधर नगर का भी एक कमल का फूल उनकी झोली में सौंपूंगी।
राजवी कैंप से मैम सवाल इसलिए पूछा क्योंकि राजवी कैंप से कहा जा रहा था कि भाई हमारे नेता को कॉन्फिडेंस तक में नहीं लिया गया, तो इसलिए मैंने क्या आपको लगता है कि
मैं इस पे कोई कमेंट नहीं करूंगी। ये ये बिल्कुल पार्टी का डिसीजन था और आप मैं इस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगी।
मैम ये जानना चाहूँगा, विद्याधर नगर नई कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो ऐसे में आपके लिए कितना मुश्किल होगा क्योंकि आप सवाई माधोपुर राजसमंद में भी चुनाव लड़े।
देखिए, वो भी मेरे लिए नई कंस्टिट्यूंसीज ही थी। सवाई माधोपुर भी मेरे लिए नया था, राजसमंद तो उससे पहले मैं कभी गई नहीं थी। तो ये अच्छा है, मुझे तो चैलेंजेस अच्छे ही लगते हैं और मुझे लगता है कि अच्छा लगेगा सब नए कार्यकर्ताओं से जुड़ने का मुझे एक अवसर मिलेगा और एक एडवांटेज मेरे लिए तो बिल्कुल है क्योंकि मैं जयपुर में ही रहती हूँ, तो जयपुर की जयपुर में ही तो एक ये बिल्कुल
मैम मुझे याद है राजसमंद राजसमंद के लिए टिकट आपने कहा था कि काफ़ी समय लगा दिया पार्टी ने देने के लिए आपको, क्या इस बार लग रहा है जल्दी मिल गई टिकट तो काम करने का आपको लोगों के
सीएम चेस को लेकर
ऐसा कुछ नहीं है, जल्दी और देर से ऐसा कुछ नहीं है।
बीच जाने का मौका मिलेगा?
जब पार्टी डिसाइड करती है, जब जो समय उनको लगता है ठीक है, तब वो डिसीजन लेते हैं और डिक्लेयर भी करते हैं जो उन्होंने किया।
एक, एक पीएम की रैली हो रही है, पीएम की रैली आपके इलाके में प्रपोज है, तो ऐसा लग रहा है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्शन होने जा रहा है Diya Kumari जी।
ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी जो भी प्रपोज्ड है वो भी उसकी भी अभी डिटेल्स मुझे पूरी तरह से अभी जब पता जानकारी मिलेगी तब वो बिल्कुल अच्छा है। सौभाग्य है कि प्रधानमंत्री जी जयपुर पधार रहे हैं और विद्याधर नगर पधारेंगे तो हम लोगों के लिए तो बहुत बड़ी बात है।
पर दिया जी, अगर पार्टी आपको भविष्य में कहती है कि अगर BJP की यहाँ पे सत्ता आती है कि आप यहाँ पे नेतृत्व करें पार्टी का, तो आप उसके लिए तैयार हैं?
जी
आप मानती हैं कि आप उसके लिए तैयार हैं?
देखिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी हमारा प्रत्याशी है और जो भी प्रत्याशी हमारा है सीएम का, वो कमल का फूल है और हम सब माननीय प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में कलेक्टिवली इस चुनाव को लड़ेंगे और जीतेंगे भी।
ये ये भी कहा जा रहा है सबसे सेफ सीट से आपको उतारा।
सारी सीट सेफ हैं, BJP के लिए सारी सीट सेफ हैं। ये कांग्रेस को सोचना है कि उनके लिए कौन सी सीट सेफ है। धन्यवाद। चलिए।
Thank you ma'am, thank you, thank you. Rajasthan में BJP ने अभी तक केवल 41 उम्मीदवारों की सूची जारी की है, लेकिन ऐसा लगता है कि जो 41 प्रत्याशी तय हुए हैं उन्होंने अपना चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है। मैं इस वक्त हूं विद्याधर नगर जयपुर की सीट से प्रत्याशी बनाई गई सांसद Diya Kumari के घर पर। आप देख सकते हैं कि समर्थकों से घिरी हुई Diya Kumari. Diya Kumari के बारे में एक रोचक तथ्य यह है कि पहला उन्होंने चुनाव लड़ा सवाई माधोपुर से विधायक का, वो वहां से जीती। उसके बाद उन्हें पार्टी ने साल 2019 में लोकसभा के लिए प्रत्याशी बनाया राजसमंद से, वहां भी उन्होंने शानदार जीत की और उसके बाद अब पार्टी ने उन्हें बनाया है जयपुर की विद्याधर नगर सीट से प्रत्याशी। इसी सिलसिले में ये भी चर्चा है कि आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खास विद्याधर नगर में रैली कर सकते हैं। ऐसे में ये उम्मीद जताई जा रही है कि Diya Kumari को एक बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है राजस्थान BJP के लिहाज से। हालांकि वो खुद यही कहती हैं कि इस वक्त वो एक प्रत्याशी हैं और जैसे 200 प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं, ठीक वैसे ही वो एक प्रत्याशी हैं। Diya Kumari से मिलने के लिए तीनों इलाकों के समर्थक इस वक्त यहाँ पहुंचे हुए हैं, जिनमें सवाई माधोपुर भी है, राजसमंद भी है और विद्याधर नगर इलाका भी है। ऐसा लगता है कि चुनाव का ये पूरा कार्यालय खुल चुका है और यहाँ पर कार्यकर्ताओं के लिए चाय से लेकर नाश्ते तक का इंतजाम किया गया है और तमाम लोग घंटों तक इंतजार करते हैं Diya Kumari से मिलने का, बातचीत करने का। और खुद Diya Kumari भी मानती हैं कि पार्टी ने उन्हें जिम्मेदारी दी है, पार्टी ने उन पर भरोसा किया है और ख़ास बात यह है कि इस बार उन्हें अपने घर से चुनाव लड़ने का मौका मिल रहा है, यानी जयपुर की एक सीट से। और उसी के सिलसिले में लगातार कार्यकर्ताओं का यहाँ मिलने जुलने का कार्यक्रम भी चल रहा है। विद्याधर नगर क्षेत्र से भी लोग आ रहे हैं और चाहते हैं कि Diya Kumari जो है वो चुनाव में जीत हासिल करें। जयपुर राज परिवार से ताल्लुक़ रखने वाली Diya Kumari खास पढ़ाई जो है अपनी बाहर से पूरी करके आई हैं। इंग्लैंड से उन्होंने अपनी शिक्षा दीक्षा पूरी की थी और ये उनका जो मकान है, इसको जो घर है इस वक्त सिविल लाइन्स इलाके में, उसे बदला जा चुका है कार्यालय में, यानी कैंप कार्यालय के तौर पर। और आने वाले दिनों में यहाँ पर कुछ और आपको चुनाव के रंग नजर आएंगे, लेकिन इस वक्त जिस तरीके का माहौल है, रामू रामदेव हैं मेरे साथ जो कि काम देखते हैं Diya Kumari जी का। रामू जी ये बताइए, क्या तैयारी है? ऐसा लगता है पूरा चुनाव प्रचार शुरू हो गया।
जी, देखिए आप एक जनता का जनता में जो उत्साह है Diya Kumari जी के प्रति वो आप देखने सवाई माधोपुर से लोग यहाँ आए, राजसमंद से लोग यहाँ आए और इनको बधाई भी दे रहे हैं। अब प्रिंसेस साहिबा की स्थिति ऐसी है कि एक आंख में तो खुशी के आंसू है, एक आंख में उनसे बिछुड़ने का गम है। तो ये खुशी और गम के बीच के अंदर जो एक उत्साह का माहौल है जिसको आप यहाँ आत्मसात कर रहे हैं।
और रामू जी, मैं देख रहा हूँ चाय से लेकर नाश्ते पानी का इंतजाम, ऐसा लगता है प्रचार पूरी रंगत में है।
आ, आप इसको प्रचार नहीं कह सकते, आ, ये बस एक लोगों का स्नेह है। अभी तो मिल रहे हैं प्रचार वगैरह तो पंद्रह तारीख के बाद से वो कुछ शुरुआत करेंगे। तो मुझे नहीं लगता कि ये तो लोगों का स्नेह मिलना मिलाना हमारी भारतीय संस्कृति है, तो उसके तहत लोग आ रहे हैं।
अभी हम Diya Kumari जी से बात कर रहे थे, बोली कि मेरे लिए इस बार सबसे अच्छी बात यह है मैं घर से चुनाव लड़ रही हूँ, चूंकि जयपुर राज परिवार से हैं वो, तो ऐसे में आपको लगता है जयपुर से जो जीत होगी वो बहुत ज़्यादा होने वाली है?
देखिए इसमें कोई शक नहीं, जयपुर राजघराने ने धर्म, कला, संस्कृति के लिए बहुत कुछ किया है, जयपुर की जनता के लिए बहुत कुछ किया है। और अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो हज़ार साल के इतिहास के अंदर आपको कहीं ये नहीं लगेगा कि जयपुर राज परिवार ने जनता को एक परसेंट भी किसी भी तरह की तकलीफ दी हो या उनको तकलीफ में डाला हो। तो पब्लिक की सेवा करना जयपुर राज परिवार का परम धर्म है, चाहे वो तीज त्यौहार हो, होली दीपावली हो, किसी भी तरह का फेस्टिवल हो, वो जनता के बीच में रह के मनाते हैं और यही खूबसूरती जयपुर राज परिवार की है।
जी बिल्कुल रामू जी, मेरे को ध्यान है होली तो अपने लोगों ने भी कई साल एक साथ मनाई है।
जी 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 जी। आ, वो जैसे मीडिया के साथ, पब्लिक के साथ में जो होली वगैरह मनाते हैं, करते हैं, ये तो सब कुछ है ही, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि पब्लिक से जुड़ कर के जयपुर राज परिवार जो काम करता है और आप सब देख रहे होंगे कितने कायल हैं लोग इनके काम के, कितने दीवाने हैं इनकी कार्यशैली के।
आप लोगों की इच्छा है क्या चीफ मिनिस्टर भी बन जाए वो?
देखिए इच्छा की बात ऐसा है कि हम हर व्यक्ति की अगर कोई राजनीति में आ रहा है तो वो बड़े से बड़े पद पर जाना चाहता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं पढ़ मैं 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 पढ़ाई कर रहा हूँ तो मैं फर्स्ट आना चाहता हूँ, कौन फेल होना चाहता है।
आपको लगता नहीं जिस तरीके से, पर आपको नहीं लगता जिस तरह से प्रधानमंत्री आ रहे हैं उनको खास तौर पर जयपुर की एक कंफर्टेबल सीट पर लाए, तो ऐसा तो नहीं है कहीं प्रोजेक्शन की तैयारी है बतौर सीएम?
देखिए ये जो BJP है कैडर बेस्ड पार्टी है और आम जो कार्यकर्ता है वो ज़मीन से लेकर आसमान तक बैठ सकता है। ये भारतीय जनता पार्टी की खूबसूरती है और जो आला कमान जो आदेश देते हैं वो सिरोधारी होता है हर व्यक्ति के लिए, हर विधायक के लिए, हर एमपी के लिए।
बहुत शुक्रिया रामू जी।
धन्यवाद।
तो इस तरीके का नज़ारा फिलहाल आपको Diya Kumari के इस ऑफिस में देखने को मिलेगा कि यहाँ पर सुबह से ही कार्यकर्ताओं की भीड़ है। हालांकि औपचारिक रूप से उन्होंने विद्याधर नगर इलाके में प्रचार शुरू नहीं किया है, क्योंकि ये माना जा रहा है कि जब तारीख तय होगी उसके बाद वो अपना नामांकन भरेंगी और फिर प्रचार का सिलसिला शुरू होगा। लेकिन लोग जिस तरीके से उनके इस दफ्तर पर उमड़ रहे हैं, उससे लगता है कि Diya Kumari एक बड़ी जीत हासिल कर सकती हैं और उनका मानना है कि ये एक पार्टी का आदेश है जिसको वो पूरा कर रही हैं। अगर विद्याधर नगर सीट की बात की जाए तो मौजूदा विधायक नरपत सिंह राजवी को फिलहाल वहां से टिकट नहीं दिया गया है और इसी कारण अब ये माना जा रहा है कि नरपत सिंह राजवी बगावती भी हो सकते हैं, लेकिन वो खुद इस बात से इनकार कर रहे हैं कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया, वो पार्टी के हर बात को, हर आदेश को पूरा करना चाहते हैं। कैमरामैन गोविंद साहू के साथ मनीष शर्मा, ABP NEWS, जयपुर।